मशकार में हूँ आपके साथ इंशार नेशनल डूड़ो 24 पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इस वक्त की बड़ी ख़बर देखें एटा से संदिग दिपरिस्तितियों में मिला महला का शवफ पुलिस ने जताई हर्त्या की आश्म का ख़बर है एटा से बता दे ठाना अवागर छेत्र से ये ख़बर आ रही है निकल के सामने जहाँ संदिग दिपरिस्तिती में शादी शुदा महला का शवफ जंगलों में मिलने से हरकंप मच गया है सुचना पर पुलिस मौके पर पहुची है पुलिस ने शवफ को अपने कबजे में लेकर पोस्ट माटम ही टू जला मेडिकल कॉलिज भेजा है तिलहाल महला के शवफ की शुनाफ्त नहीं हो सकी है बताने की कस्वा आवागर इस्सित नगला किशन के जंगलों में नहर के किनारे विवाहित अग्यात महला का शवफ मिलने से हरकंप मच गया सुचना पर राहगीरों आना पुलिस को ये सुचना दी मौके पर पहुंचे वरिष्ट पुले सदिक्षक सहित अपर पुले सदिक्षक जंजर सिंग कुश्वा एवं छेत्र दिकारी जले सर नासिर खान ने मामले की जाच परताल की वही थाना अवागर तिरभारी ने महिला के शवफ को अपने कबजे में लेकर पोस्ट मार्टम के लिए जिला मुख्या ने बेजा वरिष्ट पुले सदिक्षक उधर शंकर सिंग द्वारा बताया गया कि अग्यात विवाहित महिला की शुनाक्त की जा रही है महिला के गले पर किसी धारदार हत्यार के निशान जिया जिससे प्रतीत होता है कि महिला की हत्या कर उसे यहां फेग दिया गया है पुलेस पूरे मामले की जाज में जुटी हुई है एटा से साहिर महुसिन की रिप्ट यहां नगला किशन के जंगल में नहर के किनारे एक विवाहित महिला का सव यहां मिला है उसके गले पर इंजरी मार्क है एसा पुतीत होता है कि किसी सार्व वेपन से इंजरी कारिद की गई है अभी इसकी सिनाक्त नहीं हो पाई हैं सिनाक्त के प्रयास किये जा रहे हैं और पुलिस के द्वारत अग्रिम बैधानी करवा ही कि जा रही है